नमस्कार, कैसे हैं आप? सत्यपाल मलिक, जम्मू कश्मीर के राज्यपाल रहे सत्यपाल मलिक। उसके बाद मलिक गोवा, मेघालय के भी राज्यपाल रहे। उससे पहले वो बिहार के भी राज्यपाल रह चुके थे। राज्यपाल को महामहिम कहा जाता, लाट साहिब कहा जाता। लेकिन सत्यपाल मलिक इस कदर बौड़ाए हुए क्यों हैं? दो से ढाई सौ किलो वजन वाले सत्यपाल मलिक की बौराहट का की वजह क्या है कि वो भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति को तेज से शब्द से प्रयोग कर रहे हैं। सत्यपाल मलिक क्या सचमुच ये चाहते हैं कि वो इस कदर नीचता पर उतर जाएं, ऐसी ओछी हरकतें करें कि योगी या मोदी उन्हें गिरफ्तार कर कुटाई कर दे? क्या सत्यपाल मलिक पूरी तरह से हताश हो गए हैं? देश के सर्वोच्च पद राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति जैसे पद के लिए यह कहना कि रिटायरमेंट के बाद उसे कुत्ते भी नहीं पूछते, मलिक को जानना चाहिए कि राष्ट्रपति पद पर रिटायर हुआ, उपराष्ट्रपति पद पर रिटायर हुआ व्यक्ति अपनी गरिमा से सम्मान पाता। आज भी लोग doctor Rajendra Prasad, doctor Radhakrishnan, APJ Abdul Kalam जैसे महामहिम को देवता की तरह सम्मान देते हैं। उसी कुर्सी पर कोई यदि चुनाव आयुक्त बैठता है टी एन शेषन जैसा, तो देश आज भी उसे सम्मानित करता है। पद सिर्फ कुर्सी नहीं होती, उस पद पर बैठने वाले व्यक्ति की गरिमा भी होती है। सत्यपाल मलिक उस गरिमा के लायक नहीं थे जिस पर मोदी ने उन्हें बैठा दिया। तो सवाल यह है कि सत्यपाल मलिक इस हद तक क्यों जा रहे हैं? वो क्यों prime minister मोदी को लगातार प्रवोक कर रहे हैं? और मोदी को गाली देने वालों को किसको तो विपक्ष सर आंखों पे बिठा लेती है, चाहे वो MEDIA का खैराती हो, कोई पूर्व रिटायर्ड जज हो या कोई और नेता। लेकिन सत्यपाल मलिक की महत्ता तो उनके प्रदेश में भी नहीं मिल रहा। पश्चिमी Uttar Pradesh में जयंत चौधरी ने उन्हें ठेंगे पर रखा, ये कह दिया उन्होंने कि जयंत ने उसका इतना सम्मान किया तो जयंत मुखर हो गए कि हमने इनसे इन्हें पूछा ही नहीं। अखिलेश यादव तक ने इन्हें कोई भाव नहीं दिया। तो इस बरबोले सत्यपाल मलिक ने prime minister मोदी की हत्या की भी बात अब कर दी। दरअसल सत्यपाल मलिक की बेचैनी ये है कि उनसे सरकारी घर से भी बाहर उन्हें कर दिया गया है। वो सेम सोसाइटी में जिसमें उन्हें सरकारी सुविधा दी गई थी, वन बी एच के में शिफ्ट हो गए हैं। तो सत्यपाल मलिक से किसी पत्रकार ने पूछ लिया कि आपके साथ ऐसा क्यों हुआ, तो उन्होंने कहा नहीं, ऐसा कोई रूल नहीं है कि पूर्व राज्यपालों को, पूर्व उपराष्ट्रपतियों को, इन सबको कोई सरकारी घर पूर्व उपराज्यपालों को दिया जाए। हमें पांच बेडरूम का घर मिला हुआ था, पचपन हजार रुपये किराया हम उसे दे रहे थे, सरकार दे रही थी, अब वो छीन लिया गया है तो हम पचपन हजार दे नहीं सकते, रह तो सकते थे उसमें लेकिन पचपन हजार किराया नहीं दे सकते, इसीलिए सेम सोसाइटी में हम एक बेडरूम पे आ गए। तो सत्यपाल मलिक की अभी ये औकात बताई गई है, लेकिन इतनी नीचता पर उतरे सत्यपाल मलिक जो भारत के पूर्व राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पद के लिए कहते हैं कि कुत्ते भी नहीं पूछते रिटायरमेंट के बाद, तो उन्हें अपनी अपनी चिंता, दरअसल अपना चरित्र उन्हें दिखाई दे रहा होगा। लेकिन महत्वपूर्ण ये है कि सत्यपाल मलिक इस कदर जातिवाद में जाटों को प्रवोक कर रहे थे, उनकी बात Uttar Pradesh चुनाव में जाटों ने नहीं सुनी, तो अब वो सिखों को प्रवोक कर रहे हैं और सिखों को उद्वेलित कर रहे हैं ये कहते हुए कि सिख किसी को छोड़ता नहीं। उसने इंदिरा गांधी को नहीं छोड़ा, उसने जनरल वैद को नहीं छोड़ा, तो वो किसी को भी नहीं छोड़ता। दरअसल लगे हाथ सत्यपाल मलिक यह भी बता दिया कि इंदिरा गांधी हिंदुत्व तो नहीं मानती थी। दरअसल बड़बोलापन में आदमी क्या कुछ करता है कोई नहीं जानता। सोनिया और राहुल के लिए तो लोग कहते हैं कि वो हिंदुत्व नहीं मानते, लेकिन इंदिरा गांधी के लिए भी यदि सत्यपाल मलिक ने यह कह दिया कि इंदिरा महामृत्युंजय यज्ञ करा रही थी सिखों से बचने के लिए, स्वर्ण मंदिर पर हमला करवाने के लिए, तो अरुण नेहरू ने उनसे पूछा कि आप महामृत्युंजय यज्ञ क्यों करवा रही हैं, आप तो ये सब मानती नहीं हैं। सत्यपाल मलिक ये सब चीज बोल करके दिखा रहे हैं कि दरअसल इंदिरा गांधी को भी हिंदुत्व में आस्था नहीं था, बस ये सब का सब ढोंग था जिस पर इंदिरा को ब्राह्मण और हिंदू माना। तो यही बरबोलापन है सत्यपाल मलिक को का, जिसके कारण न उन्हें जयंत चौधरी पूछते हैं न अखिलेश यादव। और जब कोई नहीं पूछता तो बरबोलापन इस कदर कि इस कदर बदतमीजी पर आ जाए, ऐसी बदमिजाजी पर आ जाए कि बुढ़ापे में पैस दो ढाई सौ किलो के वजन वाले मलिक का कोई ऐसा इलाज कर दे जो इलाज सत्यपाल मलिक चाहते हैं, वो इलाज दरअसल मोदी करना नहीं चाहते। तो कौन सी इलाज है जो सत्यपाल मलिक का होना अभी बाकी रह गया है? क्योंकि जिस स्तर पे उतर रहे हैं वैसे लगता है कि वो राष्ट्रद्रोह के लेवल तक जा रहे हैं। वे राष्ट्र के राष्ट्रपति प्रथम नागरिक के पद का अपमान कर रहे हैं। लेकिन सत्यपाल मलिक इतना सब कुछ होने के बाद भी उन्हें छुट्टा छोड़ दिया गया है।
कि सत्यपाल मलिक किस सीमा तक बढ़ते हैं। दरअसल सत्यपाल की पीड़ा ये है कि मोदी विरोध में इस कदर बदमिजाज होने के बाद भी उन्हें कोई पूछ नहीं रहा। यही उनकी बेबसी है, यही उनकी बौखलाहट है, जिस जानवर से वो तुलना भारत के उपराष्ट्रपति का, राष्ट्रपति, पूर्व राष्ट्रपति का करना चाहते हैं, वो कम से कम वफादार है, होता है, उसकी वफादारी की चर्चा होती है। सत्यपाल इस लायक भी नहीं है, इसीलिए कोई उनका, उन्हें पूछ नहीं रहा और जो बीमारी का इलाज वो चाहते हैं उस बीमारी का इलाज कोई कर नहीं रहा। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।